Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज जो मैं आपके सामने टॉपिक लेके आया हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टॉपिक है paris olympics 2024। याद रखिएगा, मैं आज आपको ऐसा टॉपिक पढ़ाऊंगा कि इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि हमारा चैनल जो है वो कितने अमेजिंग फैक्ट्स आपके सामने लेके आता है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे यहाँ पर कवर्ड होंगे। और अगर आपको विश्वास नहीं होता आप लेक्चर को एंड तक जरूर देखना, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि एक एक पॉइंट मैंने यहाँ पर कवर किया हुआ है। ओके, लेक्चर बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है, एग्जाम ओरिएंटेड बनाया गया है, तो प्लीज आप लेक्चर को एंड तक जरूर देखना। और इसके बाद आप किसी भी अदर चैनल पर जाकर अगर आप ये लेक्चर देखेंगे तो आपको वहां का लेक्चर पसंद आएगा ही नहीं, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको हर एक फैक्ट्स को प्रॉपरली यहाँ पर मेंशन करूंगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और पूरी न्यूज अबाउट paris olympics हम इस लेक्चर में जानते हैं। Okay, let's start today's lecture. Okay, सबसे पहले ओलंपिक गेम्स 2024, ठीक है, इसमें सबसे पहले पूछा गया इसका दूसरा नाम ये भी कहा जा रहा है, इसको 2024 समर ओलंपिक्स कहते हैं। बिल्कुल ध्यान रखना, आपको विंटर ओलंपिक्स मत मार्क कर देना, 2024 समर ओलंपिक्स अभी रिसेंटली हुए हैं, ठीक है। अगर देखा है तो अच्छा मल्टी स्पोर्ट इवेंट, बहुत सारे स्पोर्ट्स इसमें रहते हैं, मैं क्या करके बताऊंगा कितने स्पोर्ट्स रहते हैं। मल्टी स्पोर्ट इवेंट है, मतलब बहुत सारे स्पोर्ट्स होते हैं इसमें, ठीक है। अगला अगर देखा है इसमें कितने, कौन सा एडिशन था, ये जो ओलंपिक्स था अभी 2024 का, ये थर्टी थर्ड एडिशन था। एडिशन भी याद रखना आपको, थर्टी थर्ड एडिशन था। और कहाँ हो रहा था, होस्ट सिटी क्या थी, होस्ट सिटी थी पेरिस, that is France इसकी होस्ट सिटी थी। आप पूछेंगे क्या ये फर्स्ट टाइम यहाँ हो रहा था? नहीं, ऐसा नहीं है, ऑलरेडी ये थर्ड टाइम यहाँ पे हो रहा है, क्योंकि 1900 और 1924 में भी याद रखना आपको पेरिस में हो चुका है। तो इसका मतलब ये थर्ड टाइम पेरिस फ्रांस में हो रहा था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगर बात करें तो इस बार का मोटो, जो paris olympics था उसका मोटो क्या था? मोटो था गेम वाइड ओपन। ये सब आपको याद रखने हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। गेम वाइड ओपन जो था वो मोटो था। कितने एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था? अराउंड 10,500, अप्रोक्सीमेटली 10,500 एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद कितने स्पोर्ट्स थे और कितने इवेंट्स थे, तो याद रखना आपको 32 स्पोर्ट्स थे इस बार के paris olympics में और 329 इवेंट्स हुए हैं। तो 329 इवेंट्स में करीबन 32 स्पोर्ट्स में 329 इवेंट्स हुए हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अब आपसे पूछा जाएगा ये स्टार्ट कब हुआ, कब से कब तक था, तो 26 जुलाई 2024 से लेके 11 अगस्त तक ये इवेंट चला है। मतलब ओपनिंग जो थी वो 26 जुलाई 2024 से हुई है और इसकी क्लोजिंग जो हुई है वो हुई है 11 अगस्त 2024। तो आप देख सकते हैं पूरा मैंने एक सिंगल लेक्चर में लेके आया, तो सारी चीजें यहाँ पर मेंशन करता जा रहा हूं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगर बात करें तो आपसे पूछा गया इस बार पेरिस 2024 का मैस्कॉट क्या था, तो आप यहां पर देखेंगे कैप आपको दिख रही होगी जो इस बार की मैस्कॉट थी, रेड कलर की आपको कैप दिख रही होगी, ठीक है, जिसको आप कहते हैं that is Phrygian cap. या तो या तो ये लिख के आएगा कि इस बार का मैस्कॉट क्या था, तो फ्रिगियन कैप आपको मार्क कर देना है, या तो ये लिख के आ सकता है ओलंपिक फिगरर, याद रखिएगा ओलंपिक फिगरर ये करके लिखा आएगा, या तो फ्रिगियन कैप लिख के आएगा। इनमें से कोई भी आप एक करेक्ट चूज कर सकते हैं। एक्चुअली इसका अगर इस कैप की बात करूं तो it shows freedom, it shows liberty, ये उसको शो करता है, है ना। तो जिसकी वजह से इस बार का ये मैस्कॉट रखा था। फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है इस कैप का। तो आपको जस्ट रिमेंबर रखना है इस बार का मैस्कॉट क्या था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब आप कहेंगे सर इस बार ऑफिशियल मेडल स्टैंडिंग क्या रहा paris olympics में, कौन रैंक वन पर रहा? तो ये मैं आपको बता दूं, बहुत लोगों ने जल्दबाजी में वीडियोस बना देते हैं बट वो गलत रैंकिंग भी बता देते हैं। तो पेरिस 2024 ओलंपिक्स में अगर हम बात करें तो कंट्री में देखें तो यूएसए जो रहा वो रैंक वन पे था with 40 gold, 44 silver and 42 bronze। मतलब टोटल मेडल्स कितने हैं यूएसए के 126, जबकि चाइना जो है वो रैंक टू पे रहा विथ 40 गोल्ड। गोल्ड तो बराबर है इसके, बट देखिए सिल्वर 27 है, ब्रॉन्ज 24 है, टोटल 91 मेडल्स हैं, इसलिए चाइना सेकंड रैंक पर है। और थर्ड पर है जापान विद 20 गोल्ड, 12 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज, that is total 45। तो क्या ये सारे याद करने हैं? नहीं याद करने, आपको सिर्फ यूएसए का आप याद कर सकते हो क्योंकि टॉप किया है, ठीक है। और ज्यादा ही याद करना हो तो चाइना, बस इतना सफिशिएंट है। और टॉप थ्री रैंक याद रखना, USA, China and Japan top three rank है। आप कहेंगे सर इंडिया की क्या रैंकिंग रही, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इंडिया की रैंकिंग क्या रही? तो इस बार paris olympics में इंडिया की रैंकिंग रही है 71। कितनी रैंकिंग रही है? 71 विथ 6 मेडल्स। इंडिया ने 6 मेडल्स जीते हैं, गोल्ड जीरो है, एक भी गोल्ड नहीं जीता हमने, एक सिल्वर जीता है और 5 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। मैं ये सारे मेडल्स जो है ना एक एक करके डिस्कस करूंगा, इनके फैक्ट्स भी डिस्कस करूंगा। अभी याद रखना आपको इंडिया ने टोटल 6 मेडल्स जीते हैं। आप कहेंगे सर टोक्यो में जो ओलंपिक्स हुआ था वहां पर इस बार उससे हमारा प्रदर्शन अच्छा है कि बुरा है? मैं कहूंगा उससे तो बुरा ही है, क्योंकि टोक्यो में आपको याद रखना है इंडिया ने 7 मेडल्स जीते थे, मतलब एक मेडल भी जी-, ज्यादा जीता था और हमने वहां पर एक गोल्ड जीता था, याद रखना है, 2 सिल्वर जीते थे और देखा है तो 4 ब्रॉन्ज जीते थे हमने वहां पर। तो टोटल हमने वहां 7 मेडल्स जीते थे, जबकि यहां पर हमने 6 जीते हैं, उसमें भी गोल्ड हमारा इस बार एक भी नहीं है। तो देखा जाए तो, अ, टोक्यो से तो अच्छा हमारा नहीं रहा है ये वाला ओलंपिक्स, अगर कंपेरिजन में करूं तो, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन में आते हैं। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की बात करूं तो मैं ओपनिंग सेरेमनी, ओपनिंग सेरेमनी कहाँ हुई है पेरिस में, तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे, बड़ा आपको रिवर दिख रही होगी यहाँ पर, और ये ओपनिंग सेरेमनी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही होगी। एक्चुअली पहली बार ओलंपिक्स हिस्ट्री में ओपनिंग सेरेमनी जो हुई है वो आउटसाइड अ ट्रेडिशनल स्टेडियम हुई है, मतलब स्टेडियम में नहीं हुई है, स्टेडियम के बाहर हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह रिवर में हो रही है। ये रिवर कौन सी है? ये रिवर है सीन रिवर, याद रखना है। तो ओपन एयर परेड हुई है along a 6 kilometre stretch of a river Seine. तो रिवर सीन में ये आपको ओपनिंग सेरेमनी देखने को मिल रही है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये रिवर बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि पेरिस जो शहर है आपका वो रिवर सीन पर ही बसा हुआ है। तो this is again very important. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें जो ओपनिंग सेरेमनी हुई तो इंडिया के फ्लैग बियरर कौन थे ड्यूरिंग ओपनिंग सेरेमनी, क्योंकि ओपनिंग सेरेमनी अभी मैंने बताया रिवर सीन के स्ट्रेच में हुई है। तो इस पेरिस 2024 ओलंपिक्स में, जो हमारे फ्लैग बियरर रहे हैं ओपनिंग सेरेमनी को, ओपनिंग सेरेमनी याद रखना आपको, वो थी पीवी सिंधु जो बैडमिंटन से हैं और शरद कमल जो टेबल टेनिस से हैं। तो आपको याद रखना है ये हमारे फ्लैग बियरर थे ओपनिंग सेरेमनी में। ओके, अगर मैं क्लोजिंग सेरेमनी की बात करूं तो क्लोजिंग सेरेमनी आप देख रहे हैं स्टेडियम में हुआ है। जनरली यहीं पर सारे मैक्सिमम मैचेस जो हैं वो भी यहीं पर हुए हैं। स्टेडियम का नाम रहेगा, याद रखिएगा, that is Stade de France. Okay, ये स्टेडियम का नाम है जहां पर क्लोजिंग सेरेमनी हुई है। ओके, अब अगर आप पूछें कि क्लोजिंग सेरेमनी में फ्लैग बियरर कौन था, ये क्वेश्चन पूछा जाए तो यहां पर आप देखेंगे हमारे गोलकीपर पीआर श्रीजेश, जिन्होंने अब रिटायरमेंट ले लिया, हॉकी के गोलकीपर थे, इन्होंने रिटायरमेंट भी ले लिया है इस ओलंपिक्स के बाद, और ये थे वहां के, याद रखना आपको, क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बियरर। और इनके साथ साथ पिस्टल शूटर मनु बाकर जो है वो क्लोजिंग सेरेमनी की, याद रखना आपको क्या थी, दैट इज फ्लैग बियरर थी। तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं, जैसे मैंने ओपनिंग का बताया वैसे आपको क्लोजिंग का भी याद रखना है। इनके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं, ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, बहुत कम लोग बताएंगे आपको, कितने एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया इस paris olympics 2024 में। ओके, तो इन, इंडिया के साइड से, तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो इंडिया के साइड से टोटल 117 एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था और 16 स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया था 117 एथलीट्स ने। तो ये याद रखना, ये पूछा जाएगा, नंबर पूछा जाएगा कितने लोगों ने किया, 117, जिसमें 47 फीमेल थी और 70 मेल एथलीट्स थे। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि इंडिया के साइड से 47 फीमेल्स थी और 70 मेल एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया। तो आपसे पूछा जाएगा जैसे शूटिंग होता है, फील्ड हॉकी होता है, अलग अलग इवेंट होते हैं, उसमें सबसे ज्यादा किस इवेंट से लोग थे इसमें 117 एथलीट्स में, तो देखा है 29 जो थे वो एथलेटिक्स से थे। तो सबसे ज्यादा जो इस बार रिप्रेजेंट कर रहे थे ओलंपिक्स में हमारे वो एथलेटिक्स फील्ड से थे। ओके, और किस स्टेट से होंगे, आई थिंक ये बताएंगे जरूरत नहीं है किस स्टेट से रहोगे, दैट इज हरियाणा। हरियाणा से 22 याद रखना एथलीट्स जो थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया इस बार। ओके, तो स्टेट भी याद रखना है और किस फील्ड से थे वो भी याद रखना है। अब अगला क्वेश्चन होगा, क्या ये सबसे ज्यादा सर 117 एथलीट, एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया? नहीं, सबसे ज्यादा तो नहीं है, क्योंकि ये सेकंड बिगेस्ट थे। ओके, टोक्यो में बताऊं 121 एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था, इस बार आप देख सकते हैं वहां से करीबन 4 एथलीट्स कम है, 117 है। आपको लोग सोच रहे होंगे सर हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, हमें और अपने लोगों को वहां भेजना चाहिए था। देखो ऐसा नहीं होता, आप भेजते हो वहां क्वालिफिकेशन होती है, ठीक है। अगर क्वालिफिकेशन आप क्वालिफाई करोगे तो ही वहां पर आप जा सकते हो, बिना क्वालिफाई किए आप वहां पर नहीं जा सकते। तो ऐसा मत बोलना कि सर और ज्यादा लोग भेज देते हैं हम तो हम और मेडल्स आ जाते हैं। वहां पर क्वालिफिकेशन करना पड़ता है, आप क्वालिफिकेशन करेंगे तभी आप वहां पर पहुंच पाएंगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछा है कि सबसे ओल्डेस्ट, ये बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट बता रहा हूं, ये किस कोई पढ़ाएगा नहीं आपको यूट्यूब पे। ओल्डेस्ट के कौन था जिसने जो पार्टिसिपेट किया इस पूरे 117 में से, तो वो थे रोहन बोपाना, जो टेनिस से प्लेयर है, 44 इयर्स एज थी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया। जबकि आपसे पूछे कोई यंगेस्ट कौन थी, तो शी इज वेरी इंटरेस्टिंग. आप यहां देखिए स्विमर आपको दिख रही होंगी, इनका नाम है दिनिधि दिसिंगु, याद रखिएगा 14 इयर्स की एज सिर्फ इनकी है और इन्होंने पार्टिसिपेट किया है, youngest from India, and she participated in where, that is at Olympics. Okay, आपको मुझे थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये 14 इयर्स एज है या 16 इयर्स, कमेंट बॉक्स में आप मुझे मेंशन करके बताइए। ओके, बट ये यंगेस्ट थी इंडिया की साइड से जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Next, Indian Olympic gold medalist, आपने सुना होगा 2008 में इन्होंने हमको गोल्ड मेडल जिताया था, इनका नाम है अभिनव बिंद्रा, 2008 बीजिंग ओलंपिक्स में। तो ये जो गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं इंडिया के, इन्होंने ओलंपिक टॉर्च को पेरिस 2024 रिले में कैरी किया। तो ये क्वेश्चन आएगा कि ओलंपिक टॉर्च किसने कैरी किया इंडिया के साइड से, तो करेक्ट आंसर है अभिनव बिंद्रा। आपने सुना होगा शूटिंग के लिए इन्होंने हमको गोल्ड मेडल जिताया, तो he is very famous person also. Okay, चलो इनके बारे में अभी और डिस्कस होगा। चलिए नेक्स्ट अगर देखें, ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपसे कि इंडिया के शेफ दे मिशन कौन थे इन पेरिस 2024 ओलंपिक्स। तो पहले मैरी कॉम को बनाया गया था, बट मैरी कॉम के पर्सनल रीजंस के हटने की वजह से गगन नारंग को चूज किया गया as a chef de mission. अब आप सोचे होंगे शेफ दे मिशन का मतलब क्या होता है? A person in charge of a national team at an international sports event, याद रखना है। तो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट में जो पर्सन एक तरीके से पूरी टीम का, ये पूरे 117 का चार्ज जो लेता है एक, उसको कहते हैं शेफ दे मिशन। और ये इंचार्ज थे एक तरीके से, आपको याद रखना है हमारे इस बार paris olympics में। तो गगन नारंग का भी नाम आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए मैंने अभिनव बिंद्रा का नाम लिया तो ये अगेन इंपॉर्टेंट हो गया इस बार ओलंपिक्स में, क्योंकि इनको ओलंपिक ऑर्डर का अवार्ड मिला है। ये बड़ा याद रखना है, ओलंपिक ऑर्डर का अवार्ड इनको दिया गया टेंथ अगस्त 2024 को, है ना। आपको याद रखना है कि इनको ओलंपिक ऑर्डर दिया गया। ओलंपिक ऑर्डर होता क्या है, अब आप सोचेंगे ये हाईएस्ट अवार्ड होता है फ्रॉम इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। याद रखना है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के साइड से ये हाईएस्ट अवार्ड है, given to individuals, given to individuals for outstanding contribution to Olympic movement. Olympic में जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया, आउटस्टैंडिंग वर्क किया हुआ है, उनको ये अवार्ड दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर इनको अवार्ड दिया गया इंडिया की साइड से पहले है क्या? अरे मैं बताऊं, इंदिरा गांधी को भी अवार्ड मिल चुका है। तो ये आपको कोई नहीं बताने वाला कि इंदिरा गांधी को भी अवार्ड मिल चुका है ओलंपिक ऑर्डर, है ना। नेल्सन मंडेला को भी मिल चुका है। तो कुछ मैंने आपको फेमस बताया, इंडिया की साइड से आप देखेंगे इंदिरा गांधी को भी अवार्ड मिल चक-, मिल चुका है। इसका मतलब ये कोई फर्स्ट नहीं है, इंदिरा गांधी को भी अवार्ड ऑलरेडी मिल चुका है। अभिनव बिंद्रा आपको भी पता होगा, इंडिया के पहले ऐसे पर्सन हैं जिन्होंने इंडिविजुअल गोल्ड इंडिया को जितवाया था, जो कि उन्होंने 2008 के बीजिंग गेम्स में 10 मीटर एयर राइफल में इंडिया को जितवाया था। ओके, तो ये आपको याद रखना है अभिनव बिंद्रा के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात है इंडियन मेडल्स ओलंपिक्स 2024। अभी मैंने बताया आपको इंडिया ने टोटल 6 मेडल जीते, जिनमें से एक सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज है। अब इसके बारे में किस किस ने जीते उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बताऊं, मनु बाकर शूटिंग में उन्होंने जीता, इवेंट था उनका वुमेन्स 10 मीटर एयर पिस्टल, ये सब भी याद रखना है आपको। इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जितवाया। ओके, अभी इनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। सेकंड देखा है तो मनु बाकर के साथ टीम अप हुए सरबजोत सिंह, शूटिंग में इन्होंने जितवाया mixed air 10 metre air pistol में। तो दोनों ही 10 मीटर एयर पिस्टल है, बट यहाँ मिक्स्ड है। तो यहाँ पर सेकंड पर्सन जो है वो है सरबजोत सिंह, आपको यहाँ उनकी इमेज दिख रही होगी। यहाँ इंडिया ने अगेन ब्रॉन्ज मेडल जीता। थर्ड मेडल की अगर बात करें तो स्वप्निल कुसाले, ठीक है, शूटिंग से बिलोंग करते हैं। इन्होंने किस इवेंट में जीता है? मेंस 50 मीटर 3P पोजीशन। ये पोजीशंस याद रखनी है, ये इवेंट्स याद रखने हैं आपको, ठीक है। इसमें उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। फोर्थ अगर देखा है तो इंडियन हॉकी ने हमारे मेडल जितवाया हमको मेंस इवेंट में, याद रखिएगा ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जितवाया हमको। हॉकी में हमने ब्रॉन्ज मेडल जीता। फिफ्थ अगर देखा तो नीरज चोपड़ा ने एथलेटिक्स में मेंस जैवलिन थ्रो इवेंट अगर देखा तो एथलेटिक्स में जैवलिन थ्रो में सिल्वर मेडल जितवाया, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, और लास्ट अगर सिक्स्थ मेडल देखें तो Aman Sehrawat men's free style 57 KG, ये स्पोर्ट का नाम है, इवेंट रेसलिंग है, याद रखना आपको, इसमें उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हमको जितवाया, तो ये भी बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं अमन शेरावत। ओके, तो ये छह मेडल्स इंडिया ने टोटल जीते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसमें इंडिया की रैंकिंग क्या रही है, 71। ओके, बट पाकिस्तान की अगर बात करूं तो पाकिस्तान ने सिर्फ एक गोल्ड मेडल जीता है बस, और कुछ नहीं जीता है, याद रखना, एक गोल्ड मेडल जीता है, बट अगर जो गोल्ड जीता है उसकी रैंकिंग ऊपर होती है, ये आपको याद रखना है। तो इंडिया ने एक भी नहीं जीता है, तो पाकिस्तान की जो रैंकिंग है ना वो 62 है। अब आप सोचिए इंडिया से बेटर रैंकिंग किसकी है, पाकिस्तान की, क्योंकि 62 रैंकिंग है। तो ये भी याद रखना आपको कि पाकिस्तान की रैंकिंग 62 है, इंडिया से ऊपर है। तो ये जो डिबेट चल रही है वो मैंने आपको बता दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब एक एक करके मैं मेडल्स को डिस्कस कर लेता हूं, एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्या पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। जैसे नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता है जैवलिन में, ये मैंने अभी आपको बताया। तो इनका थ्रो कितना था, इनका थ्रो भी याद रखना आपको 89.45 मीटर थ्रो था। ओके, जो ऑफ कोर्स इनको इस थ्रो से इनको सिल्वर मेडल मिल गया, जबकि गोल्ड मेडल जो मिला वो पाकिस्तान के अरशद नदीम, जो कि बहुत फेमस हुए हैं, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने देखिए कितना दूर थ्रो फेंका, 92.97, एक तरीके से रिकॉर्ड बना दिया इन्होंने, 92.97 मीटर पे इनको गोल्ड मिला है। देखो जब डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते हैं ना तो ये आपसे ऐसे मीटर्स पूछे जाएंगे। ओके, और अगर और डिफिकल्ट होगा तो किसी ने ध्यान नहीं दिया होगा कि ब्रॉन्ज मेडल किसको मिल गया, क्योंकि आप सबने गोल्ड सिल्वर तो सबने याद कर लिया, आप लोग हर जगह पोस्ट देखते रहते होगे, बट ब्रॉन्ज मेडल किसको मिला है, और यहां पर आप कंफ्यूज हो जाओगे किसको मिला है, इसलिए मैं बता देता हूं। एंडरसन पीटर, जो कि ग्रेनेडा कंट्री से है। अब आप कहेंगे सर ग्रेनेडा ये कहां पर है? आप अगर मैप देखेंगे और वेस्ट इंडीज का मैप देखेंगे, मतलब ये आपका साउथ अमेरिका, ये आपका नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पर वेस्ट इंडीज आइलैंड आपको पता होगा, वहां पर आपको ये ग्रेनेडा कंट्री दिखेगी जिसको रिप्रेजेंट कर रहे थे एंडरसन पीटर्स। इन्होंने 88.54 मीटर थ्रो फेंका, मतलब ब्रॉन्ज मेडल इनको मिला है। तो जल्दबाजी में आपको ब्रॉन्ज मेडल भी याद रखना है, क्योंकि ये इवेंट बहुत फेमस हुआ था, बहुत सारे लोग वर्ल्ड के, इंडिया के, स्पेशली नीरज चोपड़ा को देख रहे थे, इसीलिए मैंने आपको सारे फैक्ट्स बताए हुए हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। Next Indian men's hockey team की बात करते हैं, इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता। तो क्वेश्चन आ सकता है इन्होंने किसको हराया फाइनल में, मतलब ब्रॉन्ज मेडल जीतने के लिए इन्होंने किसको हराया, तो इन्होंने हराया स्पेन को, 2-1 से इन्होंने स्पेन को हरा दिया। तो ये पॉइंट याद रखना है, किसको हराया, स्पेन को। नेक्स्ट ये पूछ सकते हैं हमारी हॉकी टीम के कैप्टन कौन है, क्योंकि मोदी जी इनको सरपंच के नाम से बुलाते हैं। मोदी जी क्या सब लोग इनको सरपंच बुलाते हैं। आपने कॉल सुना होगा जब प्रधानमंत्री मोदी ने इनकी टीम को कॉल किया तो इनको सरपंच बुलाया गया था, बड़े फेमस हैं। ओके, हॉकी टीम के कैप्टन है, याद रखिएगा हरमनप्रीत सिंह जो है हॉकी टीम के कैप्टन है, और ये आपको याद रखना है कैप्टन कौन थे। गोलकीपर का नाम पीआर श्रीजेश का नाम इसलिए याद रखना है क्योंकि उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है और ये केरल से बिलोंग करते हैं, तो इंपॉर्टेंट है। अभी आपको बताओ केरल में वायनाड में अभी लैंडस्लाइड आ गई थी, तो ये भी आपको याद रखना है, केरल से बिलोंग करते हो, इन्होंने अब हॉकी से रिटायरमेंट ले लिया है। आप सोचेंगे सर गोल्ड किसने जीता, इंडिया ने तो ब्रॉन्ज जीता, गोल्ड जीता है नीदरलैंड ने। इवन नीदरलैंड की फीमेल टीम ने भी गोल्ड जीता है। देखिए उनकी मेल टीम और फीमेल टीम दोनों ने हॉकी में गोल्ड जितवाया, ये मैं आपको पॉइंट बता रहा हूं। और सिल्वर जीता है जर्मनी ने। ओके, तो ये पॉइंट मैं आपको ऐसे ही बता दिया, बट जिसमें इंपॉर्टेंट क्या था वो मैं आपको मार्क करता जा रहा हूं। आगे बढ़ते हैं। थर्ड अगर बात करें अमन शेरावत की बात करें तो ये इन्होंने ब्रॉन्ज जितवाया है, बट ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो गए क्योंकि यंगेस्ट ओलंपिक मेडल विनर हो गए, इंडिया के यंगेस्ट ओलंपिक मेडल विनर हो गए। ये बिलोंग करते हैं हरियाणा स्टेट से, उन्होंने ये रिकॉर्ड बना दिया है। किस इवेंट में जीता है अभी मैंने आपको बताया, ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने मेंस फ्री स्टाइल 57 केजी इवेंट में जीता और इन्होंने फाइनल हराया है, याद रखिएगा प्यूर्टो रिको डेरियन क्रूज को उन्होंने फाइनल हराया। ओके, ये फाइनल तो मैंने भी देखा था, मैच इनका देखा था, ब्रॉन्ज मैच का विनर मैच देखा था हमने। और ये यंगेस्ट इसलिए हो गए क्योंकि 21 इयर्स और 24 डेज इनकी एज है और ये यंगेस्ट हो गए हैं। इससे पहले अगर देखा जाए मेडल जीतने में यंगेस्ट इंडिया के साइड से थी पीवी सिंधु, जिनकी एज थी 22 इयर्स और इन्होंने मेडल जीता था। ओके, बट इन्होंने उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है, तो ये आपको याद रखना है। लेकिन वुमेन्स में अभी भी रिकॉर्ड पीवी सिंधु के पास ही, अगर वुमेन्स पर्सपेक्टिव से पूछा जाए, बट ओवरऑल देखा जाए तो यंगेस्ट ओलंपिक मेडल विनर जो हो गए वो अमन शेरावत हो गए हैं। देख रहे हैं मैं आपको सारे पॉइंट्स बताता जा रहा हूं। अगर फोर्थ और फिफ्थ मेडल की बात करें तो उसमें आपको पता होगा एक पर्सन का नाम जरूर याद आएगा, that is Manu Bhaker. Okay, Manu Bhaker ने दो मेडल जीते हैं इस बार ओलंपिक्स में। पहला उन्होंने याद रखिएगा, उन्होंने इंडिविजुअली फर्स्ट मेडल, इंडिया का पहला मेडल जो आया है ना वो मनु भाकर ने ही जितवाया। तो पूछा इंडिया का पहला मेडल किसने दिलवाया, तो मनु भाकर ने दिलवाया है। ब्रॉन्ज मेडल था वुमेन्स 10 मीटर एयर पिस्टल में, और मनु भाकर ने इंडिया का सेकंड मेडल भी मनु भाकर ने दिलवाया, बट वो टीम करके दिलवाया। मनु भाकर के साथ सरबजोत सिंह, ये दोनों ने मिलकर ब्रॉन्ज मेडल जीता था in 10 metre air pistol mix team event. But बता दूं 10 metre air pistol mix team event में भी पहली बार इंडिया को कोई मेडल मिला है, फर्स्ट टाइम फॉर इंडिया को कोई मेडल मिला। तो आज तक मतलब इंडिया को इस कैटेगरी में मेडल नहीं मिला था, तो इन्होंने टीम अप करके ये मेडल जीता है, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, आगे बात करें तो मनु भाकर, और एक और खास बात, this is very interesting question, she became the first Indian woman to win a shooting medal at Olympics Games. मतलब पहली इंडियन वुमेन है जिन्होंने शूटिंग में कोई भी मेडल जितवाया, वो जरूर इन्होंने ब्रॉन्ज जितवाया, बट पहली बार इन्होंने जितवाया है। अब आप कहेंगे सर शूटिंग में आज तक इंडिया ने क्या मेडल नहीं जीता? जीता है, बट वुमेन ने नहीं जीता था। अगर मैं मेल की बात करूं तो आपको यार आपने नाम सुना होगा राजवर्धन सिंह राठौर का। ओके, 2004 में एथेंस में ओलंपिक्स हो रहे थे, वहां उन्होंने सिल्वर जितवाया था। तो शूटिंग में पहला मेडल जो था वो हमको राजवर्धन सिंह राठौर ने जितवाया था, बट वो मेल है, तो अगर फीमेल की कैटेगरी में पूछा है तो मनु भाकर आंसर होगा। देख रहे हैं सारे फैक्ट्स मैं आपको क्लियर करता जा रहा हूं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। और सिक्स्थ मेडल जो हमारा था ब्रॉन्ज मेडल, वो men's 50 metre rifle by Swapnil Kusale, जो कि बता दूं महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, इन्होंने हमको जितवाया है। ओके, तो टोटल हो गए आपके छह मेडल। ये इन्होंने किस कैटेगरी में जिताया है याद याद रखिएगा, इन्होंने हमको मेडल जितवाया है Men's 50 metre rifle 3P position, men's 50 metre rifle मतलब शूटिंग में ही जितवाया है और ये पहले इंडियन शूटर बने हैं जिन्होंने इस कैटेगरी में हमको मेडल जीता। इस कैटेगरी में तो हमने मेडल नहीं जीता था। ओके, तो first Indian shooter to win an Olympic medal in this category. Okay, और इनका मेडल जो था वो थर्ड नंबर पे था। ओके, मतलब अगर देखा इंडिया को पहला मेडल मनु भाकर ने, दूसरा मनु भाकर सरबजोत सिंह ने, तीसरा अगर देखा जाए तो इन्होंने ही जितवाया था स्वप्निल कुसाले ने। ओके, फोर्थ मेडल आपको हॉकी ने जितवाया, फिफ्थ मेडल आपको नीरज चोपड़ा ने जितवाया और सिक्स्थ मेडल आपको अमन शेरावत ने जिताया। ओके, तो ये देखिए मैंने आपको सारे बैकग्राउंड फॉरवर्ड लिंकेज से आपको सारी चीजें बताता जा रहा हूं। ओके, आगे बात करते हैं। अब मैं बात करता हूं विनेश फोगाट की। ओके, हरियाणा से बिलोंग करती हैं, ये बहुत न्यूज में रही, इनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये क्यों न्यूज में रही? क्योंकि याद रखिएगा इनका गोल्ड का मैच था, मतलब अब ये गोल्ड मेडल के लिए फाइट लड़ने वाली थी। ओके, बट मेडल जीतने से पहले ही ये डिस्क्वालीफाई हो गई, मतलब गोल्ड तक पहुंच गई थी बट उसके बाद डिस्क्वालीफाई हो गई। मतलब ये डन था कि अगर ये हार भी जाती ना तो सिल्वर मेडल मिलता, बट इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। She was disqualified from women's 50 KG wrestling final. याद रखिए किस केजी में ये फाइट लड़ रही थी, 50 केजी रेसलिंग फाइनल में लड़ रही थी एट paris olympics 2024, बट इन ये वहां पर इनका ओवरवेट हो गया, 100 ग्राम ओवरवेट निकला, जिसकी वजह से ये फाइट नहीं लड़ पाई फाइनल में और डिस्क्वालीफाई हो गई। और इवन इन्होंने अपना रिटायरमेंट भी अनाउंस कर दिया आफ्टर, मतलब ये paris olympics खत्म होने के बाद इनको मेडल नहीं मिला, इसलिए उन्होंने अपना रिटायरमेंट भी अनाउंस कर दिया। अब मैं इनके बारे में एक खास बात बताऊं। अब आप सोच रहे होंगे कि इनका ये एक्चुअली 53 केजी में फाइट लड़ती थी, ओके, बट इस बार इन्होंने कोशिश की कि मैं 50 केजी में लड़ती हूँ, क्योंकि ऑफकोर्स 50 केजी में आपको इतने स्ट्रॉन्ग कंटेंडर नहीं मिलेंगे जितने 53 केजी में मिलेंगे। तो उन्होंने अपना वेट कम किया और 50 केजी में फाइट करने की कोशिश की। बहुत क्लोज थी, 49.9 केजी पर ये इनका वेट था जब ये लड़ रही थी, बट रातों रात जब इनका फाइनल था उसके बाद इनका वेट बढ़ गया और देखा गया कम करने की पूरी कोशिश की इन्होंने, इन्होंने अपने हेयर्स को कट किए, ठीक है, कपड़ों की डिजाइन को चेंज किया गया, सब कुछ किया गया, बट स्टिल 100 ग्राम्स इनका वेट ज्यादा निकला, जिसकी वजह से इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो ये भी आपको याद रखना है, she is very important, okay, exam perspective से ये अभी आगे भी न्यूज में रहेंगी। देखिए मनु भाकर की बात करते हैं तो उन्होंने रिकॉर्ड बना दिया। कैसे? He made history by becoming the first Indian to win multiple medals. आप देख सकते हैं उन्होंने एक ही इवेंट में paris olympics जो हुए उसमें वहां पे दो मेडल जीत लिए। तो first Indian to win multiple medals at single Olympic Games. But याद रखना आपको ये पोस्ट इंडिपेंडेंस के अकॉर्डिंग इन्होंने दो मेडल, मतलब 1947 जब देश आजाद हुआ उसके बाद कोई पहला पर्सन है इंडिया के साइड से इसने दो मेडल जीते हो एक ही इवेंट में। इन्होंने हमको पेरिस में दो मेडल जितवा दिए हैं। ओके, ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा नॉर्मन प्रिचार्ड हैं जिन्होंने 1900 में पेरिस में इंडिया को दो मेडल जितवाए थे एक ही ओलंपिक्स में, paris olympics वो भी था 1900 में।
और उन्होंने दो सिल्वर जितवाए थे एज अ एंग्लो इंडियन उस टाइम पे वो थे, ठीक है। तो यार अगर 1900 पे आपको पता होगा देश आजाद नहीं था, तो इसलिए अगर इसको आप पोस्ट इंडिपेंडेंस बोलेंगे तो she is the first person, but overall बात करेंगे तो वो सेकंड पर्सन है, क्योंकि नॉर्मन प्रिचार्ड ने भी दो मेडल हमको जितवाए थे। ओके, अब बाकी लोग अगर बात करें नीरज चोपड़ा, पीवी सिंधु, सुशील कुमार, इन्होंने भी दो मेडल जितवाए हैं, बट याद रखना आपको एक ही ओलंपिक्स में नहीं, अलग अलग ओलंपिक्स में। नीरज चोपड़ा ने हमको दो मेडल जितवाए हैं, पीवी सिंधु ने जितवाए हैं, सुशील कुमार ने जितवाए हैं, ओके, मनु बाकर ने जितवाए हैं, और फिफ्थ अगर देखा है तो नॉर्मन प्रिचार्ड ने जितवाए हैं। ओके, आफ्टर इंडिपेंडेंस देखा है तो चार ही लोग हैं, बट अगर ओवरऑल देखें तो पांच लोग हैं जिन्होंने दो मेडल्स हमको जितवा चुके हैं ओलंपिक्स में। ओके, तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं ओलंपिक 2024। ये तो आपने बता दिया मैंने इस बार का ओलंपिक्स जो पेरिस फ्रांस में हुआ। आपसे पूछे इससे पहला वाला कहाँ हुआ था, तो टोक्यो जापान में हुआ था। अगर कोई पूछे आगे अगला जो ओलंपिक्स होने वाला है 2028 वो कहाँ होगा, तो वो होगा लॉस एंजलिस यूएसए में। सारे पॉइंट्स मैं कवर कर रहा हूँ एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ये भी याद रखना है। ओके, अब देखो इसको हम समर ओलंपिक्स कहते हैं। अभी मैं बताया जो इवेंट हुआ इसे कहते हैं समर ओलंपिक्स। ऐसे एक विंटर ओलंपिक्स होता है, ये भी आपको याद रखना है कि विंटर ओलंपिक्स, अगर कंफ्यूज मत होना कि विंटर ओलंपिक्स पूछे और आप मार्क कर दो पेरिस फ्रांस में हुआ है, ठीक है, तो याद रखना है। विंटर ओलंपिक्स की बात करें तो 2026 में होगा, ये अभी हुआ नहीं है, इटली में होने वाला है 2026 में। इससे पहले आप देखेंगे बीजिंग चाइना में हुआ था 2022 में, 2030 का भी डिसाइड हो गया फ्रांस में होगा, और 2034 का भी डिसाइड हो गया दैट इज यूएसए में होगा। तो ये आपको याद रखना है, विंटर ओलंपिक्स और समर ओलंपिक्स में कंफ्यूज नहीं हो जाना है आपको, ठीक है। जो मेन ओलंपिक्स जिसकी हम बात करते हैं जिसमें इंडिया पार्टिसिपेट करता है वो समर ओलंपिक्स ही है। ओके, चलो आगे बढ़ बात करते हैं। अब देखो ये अभी खत्म हो गया, समर ओलंपिक्स खत्म हो गया। अब आप देखेंगे कि समर पैरा ओलंपिक्स स्टार्ट हो जाएगा, और ये भी कहाँ होगा, ये भी पेरिस फ्रांस में हो रहा है, समर पैरा ओलंपिक्स 2024। ये होगा 28 अगस्त से लेके 8 सितंबर, मतलब अभी ओलंपिक्स आप देखेंगे वापस से स्टार्ट हो जाएगा। मैं वापस से बताऊंगा आपको, इसके बारे में भी लेक्चर बनाएंगे। ओके, इंडिया ने लास्ट टाइम जो हुआ था टोक्यो में हुआ था, उसमें इंडिया ने अच्छे खासे मेडल्स जीते थे। और इस बार पैरा ओलंपिक्स, अब आप कह रहे होंगे सर पैरा ओलंपिक मतलब ऐसे एथलीट्स पार्टिसिपेट करेंगे जो डिसेबिलिटी से मूव करते हैं, याद रखना है, वो लोग पार्टिसिपेट करेंगे। तो पेरिस 2024 पैरा ओलंपिक गेम्स भी स्टार्ट होने वाले हैं, जो कि 28 अगस्त से लेके 8 सितंबर तक होंगे। तो ये भी अभी हम लोग कवर करेंगे जब जब ये कंप्लीट हो जाएंगे, 8 सितंबर के बाद कवर करेंगे इसको। ओके, आगे बात करते हैं। ये आपसे पूछा है ओलंपिक डे कब सेलिब्रेट किया था, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो पूछा जाएगा कब सेलिब्रेट करते हैं, 23 जून को हम Olympic day world wide celebrate किया जाता है। इस बार जो थीम थी 2024 की जब सेलिब्रेट किया गया, तो थीम थी लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट। तो आपको थीम भी याद रखनी है, ओलंपिक डे की थीम थी let's move and celebrate. Okay, आगे बात करते हैं। अभी जो paris olympics हुए 2024। आपसे इसमें पूछा जाए कि कोई नए गेम्स ऐड हुए क्या? हाँ बिल्कुल, चार न्यू गेम्स जो है, फोर न्यू गेम्स जो है वो ऐड हुए थे इस paris olympics में। अब आप कहेंगे कौन-कौन से थे? पहला देखिए ब्रेकिंग, ये डांस है, आप यहाँ पर देख रहे होंगे ब्रेकिंग डांस आपको दिख रहा होगा, ये इस बार ओलंपिक्स में गेम था। दूसरा आप देखेंगे स्पोर्ट क्लाइंबिंग, यहाँ आपको दिख रहा होगा, ये इस बार paris olympics में था। सर्फिंग, ये इस बार के paris olympics में था। और स्केट बोटिंग, ये आपको स्केट बोटिंग दिख रही होगी। ये चारों पहली बार, याद रखना, इन्होंने डेब्यू किया एक तरीके से आप याद कर सकते हैं paris olympics में, तो फर्स्ट टाइम ये चारों गेम्स ऐड हुए थे। ओके, आगे बात करते हैं अब कुछ ओलंपिक्स के हम स्टैटिक फैक्ट्स को डिस्कस कर लेते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो जो इंपॉर्टेंट है। चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आपसे पूछा है पहला Olympics, modern Olympic games, first modern Olympic games कब हुए? फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक्स गेम्स कब हुए? तो आंसर है 1896 में हुए हैं, एथेंस ग्रीस में। तो पहला क्वेश्चन तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। दूसरा आपसे पूछा जाए कि पहली बार फीमेल ने कब पार्टिसिपेट किया ओलंपिक्स में, पहली बार फीमेल्स कब पार्टिसिपेट की? तो जो 1900 गेम्स हुआ था ना पेरिस में, यहां पर ये पहला ओलंपिक गेम है जहां पर फीमेल एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैं देखिए कवर करता जा रहा हूं। दूसरा आपसे पूछा जाता है father of modern Olympic games किसको कहते हैं? Who is known as father of modern Olympic games? तो पेरे दे कुबर्टिन, याद रखिए पेरे दे कुबर्टिन जो है, he is known as father of modern Olympic games. Okay, बड़े फैक्चुअल पॉइंट्स हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। दूसरा आपसे पूछा जाएगा ओलंपिक्स का मोटो क्या होता है, what is the motto of Olympics? तो देख, देख लीजिए मोटो क्या है, लैटिन वर्ड में कहते हैं सिटस एल्टियस फोर्टिस कम्युनिटर। ओके, तो ये जो है ये होता है आपका मोटो ओलंपिक्स में। ये तो लैटिन वर्ड में हो गया। इंग्लिश में बोले तो सेटस का मतलब होता है फास्टर, एल्टियस का मतलब होता है हायर, फोर्टिस का मतलब होता है स्ट्रॉन्गर और कम्युनिटर का मतलब होता है टुगेदर। मतलब फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर और टुगेदर, ये इंग्लिश में हम कहेंगे जो मोटो है ओलंपिक्स का। तो ओलंपिक्स का आपको मोटो भी याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात करें ओलंपिक रिंग्स की, देखिए ये मैंने बहुत बार देखा है लोग गलत पढ़ाते हैं rings of Olympics. Of course आप यहां पर देख रहे होंगे पांच रिंग्स आपको दिख रही होंगी ओलंपिक्स की और अलग-अलग कलर्स भी दिख रहे होंगे, ब्लू दिख रहा है, येलो दिख रहा है, ब्लैक दिख रहा है, ग्रीन दिख रहा है और रेड दिख रहा है। ये पांच कलर्स हैं, व्हाट दे रिप्रेजेंट और इंटरलिंकिंग आप यहां पर रिंग्स देख रहे होंगे, इंटरलिंकिंग है। तो याद रखना व्हाइट बैकग्राउंड में ये पांच कलर्स की रिंग्स होती हैं, इंटरलिंकिंग रिंग्स होती हैं, जो फाइव कॉन्टिनेंट्स जो हैं वो शो करती हैं। कौन-कौन से? एशिया, अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप और ओशनिया, याद रखना है, ठीक है, दैट इज ओशनिया मतलब ऑस्ट्रेलिया। ओके, तो ये पांच कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती हैं। अब मैंने बहुत लोग को देखा वो क्या कहते हैं, ये हर एक कलर जो है वो एक कॉन्टिनेंट शो करता है, वो लोग ये पढ़ाते हैं। देखिए मैं बताऊं, ऑफिशियल आप वेबसाइट पे चले जाना, मैं ऑफिशियल डाटा बता रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है, याद रखिएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि हर एक ओलंपिक रिंग एक पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट को शो करती है, ऐसा बिल्कुल नहीं बोला गया है, है ना। ऑफिशियल ने क्लियर किया है, आप चाहें तो जाकर वेबसाइट को एक बार चेक कर सकते हैं। जैसे पढ़ाते लोग क्या है मैं आपको बता देता हूं, वो कह देते हैं ब्लू जो है वो यूरोप है, येलो जो है वो एशिया है, मतलब जो इंडिया आपका एशिया में आता है। ब्लैक जो है वो अफ्रीका का है, ग्रीन जो है वो ऑस्ट्रेलिया का है, और जो रेड है वो अमेरिका का है। इस तरह का वो आपको पढ़ाएंगे। ओके, बहुत से लोग ऐसा गलत पढ़ा देते हैं, बट ऑफिशियली ऐसा कुछ नहीं है। देखिए मैंने यहां पर मेंशन भी किया है, the rings do not assign any colour to specific continent. ऐसा आप नहीं कह सकते कि अफ्रीका है तो ब्लैक कलर शो कर रहे हैं, ऐसा ऑफिशियली बिल्कुल मना किया गया है। बट हाँ, गूगल करोगे, ऐसे कोई भी गलत सलत आप यूट्यूब चैनल देखोगे तो आपको जरूर ऐसा पढ़ा देंगे आपको, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखना है। इंटरलिंकिंग ऑफकोर्स ये शो करता है इंक्लूसिवनेस बिटवीन द कॉन्टिनेंट्स, ये शो जरूर कर रहा है, बट इनके लिए कोई कलर रिप्रेजेंटेशन नहीं है, आप चाहो तो ऑफिशियल चेक कर लेना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट ओलंपिक गेम्स अगर देखा है तो 1916, 1940 और 1944 ईयर्स में नहीं हुए थे, क्योंकि आपको पता है उस टाइम पे वर्ल्ड वॉर चल रहे थे, दो वर्ल्ड वॉर हुए हैं, वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू, जिसकी वजह से इस टाइम पर ओलंपिक्स नहीं हुए हैं, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात करते हैं। ये इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी क्या है? ये गार्जियन है एक तरीके से ओलंपिक गेम्स की, जो कि जून 1894 में स्टैब्लिश होती है। इसका हेडक्वार्टर लुजान स्विट्जरलैंड में, हेडक्वार्टर भी आपको याद रखना है। और अभी एट प्रेजेंट अगर आप देखें इसके प्रेसिडेंट कौन है, थॉमस बैश जो है वो याद रखना आपको इसके प्रेसिडेंट है। ओके, ये इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है। ऐसे ही है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए। ओके, ये स्टैब्लिश हुआ था 1927 में। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली इंडिया है और प्रेसिडेंट अभी कौन है, पीटी उषा। याद है पीटी उषा, इसलिए आप देख रहे होंगे बार बार पीटी उषा की इमेजेस दिखाई दे रही है आपको ओलंपिक्स में, क्योंकि ये प्रेसिडेंट है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की। ओके, आगे बात करते हैं कुछ paris olympics 2024 के कुछ और फैक्ट्स मैं आपको डिस्कस करता हूं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, या आपको वैसे जनरली कोई बताएगा नहीं। आपने कहीं रशिया का नाम नहीं सुना होगा इस ओलंपिक्स में कि उसने कोई मेडल जीता। रीजन क्या था? Russia is totally excluded from team events. Russia ने कोई इवेंट से पार्टिसिपेट नहीं किया, रशिया रशिया को एक्सक्लूड कर दिया गया in all 32 sports at the 2024 Paris Olympics. इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं, पूछा जाता कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो आंसर रशिया है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरा अगर आपसे पूछा है कि पहला मेडल, पहला गोल्ड मेडल पूरे इस paris olympics में किसने जीता, तो वो है आंसर चाइना, ठीक है। वैसे ओवरऑल तो यूएसए टॉप पे रहा है, बट चाइना ने पहला मेडल जीता है। आपसे पूछा है आज तक ऐसी अगर बताओ, ऐसा कॉन्टिनेंट बताओ जहां पर कोई भी ओलंपिक्स नहीं हुए हैं, तो वो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आज तक ओलंपिक्स नहीं हुए हैं, ये भी याद रखना, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। ओके, आगे अगर बात करें, ये पर्सन बहुत न्यूज में रहे, ये क्यों न्यूज में रहे बताता हूं। यूएसए के स्प्रिंटर हैं, इनका नाम है नोआ ले। ओके, सो नोआ ले जो है ये बड़े फेमस हुए, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 100 मीटर में, और इसलिए न्यूज में रहे क्योंकि इन्होंने 0.005 सेकेंड्स की मार्जिन से इन्होंने थॉमसन जो जमाइकन है, जो जनरली आपको देखा होगा उसैन बोल्ट वगैरह ये लोग ही जीतते हैं 100 मीटर रेस, बट इनको उन्होंने हरा दिया, तो इसलिए न्यूज में आ गए। देखिए कितने कम सेकंड, एक सेकंड भी नहीं है, 0.005 सेकंड से इन्होंने जीता, इसलिए ये बड़े न्यूज में थे, इसलिए मैंने आपको बता दिया। ऐसे ही आप टेनिस में देखेंगे नोवाक जोकोविच न्यूज में थे क्योंकि ये become the oldest gold medalist in Olympic tennis event, मतलब टेनिस में ओल्डेस्ट पर्सन बन गए हैं टेनिस इवेंट में जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 37 इयर्स में इन्होंने सिंगल्स में याद रखिए कार्लोस अल्काराज जो है उसको हराया और इसको सिल्वर मिला क्योंकि गोल्ड जो है वो नोवाक जोकोविच ने जीता है। तो ये ओल्डेस्ट बन गए हैं टेनिस प्लेयर में जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता हो। ओके, फुटबॉल में, फुटबॉल एक बड़ा इवेंट है तो उसमें गोल्ड किसने जीता है, उसमें स्पेन ने गोल्ड जीता है और फाइनल फ्रांस के साथ हुआ तो फ्रांस ने जो है सिल्वर जीता है। तो स्पेन आप देख सकते हैं ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, फुटबॉल में गोल्ड जीता है। ओके, फिर ये एक बड़ी वुमेन है कि मेल है, मेल है कि फीमेल है, इस पर बड़ा डिबेट चला है। इसका नाम बता देता हूं, that is Imane Khelif. Okay, याद रखिए एमने खलेफ ये इनका नाम है, ये अल्जीरियन है, ठीक है, अल्जीरिया से बिलोंग करती हैं। ये women's 66 KG final boxing category में इन्होंने गोल्ड जीता है और ये बहुत न्यूज में रही, आपको पता होगा लोग इनके जेंडर पे इशू उठ रहा था कि मेल है कि फीमेल है, तो आपको नाम पता होना चाहिए जो इतना न्यूज उठा है। गोल्ड जीत भी गई है गोल्ड फाइनली। ओके, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए अल्जीरिया की कैपिटल क्या है, क्योंकि उसी कंट्री से बिलोंग करती हैं। ओके, अगला आपसे पूछा है कि सबसे ज्यादा एथलीट्स किस कंट्री ने पार्टिसिपेट किए, मतलब इस इवेंट में paris olympics 2024 में, तो यूएसए ने पार्टिसिपेट किए विद 593 एथलीट्स। आप देख सकते हैं इंडिया के कितने कम है, यूएस तो कितना है, 593 यूएस की साइड से पार्टिसिपेट किए गए हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, पार्टिसिपेट भी किए हैं, ऑफकोर्स उन्होंने क्वालिफिकेशन राउंड भी क्वालिफाई किया, तभी वो क्वालिफाई पार्टिसिपेट कर पाए हैं। ओके, आगे अगर बात करूं paris olympics 2024 की, तो इसमें प्रिंसिपल स्पॉन्सर कौन था for team at Paris Olympics, तो वो था अदानी ग्रुप, ये आपको याद रखना है। दूसरा आपसे पूछा जाएगा कि ऑफिशियल फुटवियर पार्टनर कौन था, ये हमारे इंडिया के साइड से, इंडिया को जो रिप्रेजेंट कर रहे थे उसमें से फुटवियर पार्टनर कौन था, तो वो था प्यूमा, याद रखना है कौन था, दैट इज प्यूमा ब्रांड। और बीपीसीएल, भारत पेट्रोलियम की मैं बात कर रहा हूं, वो इंडियन इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ मिलकर पार्टनरशिप करके प्रिंसिपल स्पॉन्सर बना था फॉर पेरिस 2024 ओलंपिक्स, और इवन जो लॉस एंजलिस में होगा वहां पर भी प्रिंसिपल स्पॉन्सर बीपीसीएल है। तो तीन एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं, आपको याद रखने हैं, ठीक है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आगे बात करें बिल्किस मीर की बात करते हैं, she was the first Indian women on the Paris Olympics 2024 as a jury. Jammu and Kashmir से बिलोंग करती हैं ये, याद रखना, first Indian women on the Paris Olympics 2024 as a jury. Okay, तो ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और 2036 में इंडिया बिड करने वाला है ओलंपिक्स के लिए, देखते हैं क्या ओलंपिक्स इंडिया में हो पाता है, क्योंकि इंडिया बिड करेगा 2036 में। ओके, चलो आगे बात करते हैं नीता अंबानी जी की, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। She is re-elected as International Olympic Committee member. International Olympic Committee की ये मेंबर बन गई हैं और वापस री इलेक्ट हुई हैं। एक्चुअली 2016 में नीता अंबानी जो थी वो याद रखिए फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जिन्होंने इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की मेंबर बनी थी 2016 में, और अभी इनको वापस री इलेक्ट करा दिया गया है। इन्होंने बड़ी अच्छी चीज भी ओपन की है जिसका नाम है याद रखिए इंडियन हाउस। ओके, ये आपको याद रखना, इंडियन हाउस ओपन किया गया है जहां पर आप लोग सब जो मेडल जीतते हैं वो यहाँ पर उनको उनकी वाहवाही होती है एक तरीके से, वो यहाँ पर खाना पीना सब कुछ रहता है उनके लिए, सेरेमनी वगैरह सब ऑर्गेनाइज की जाती है। और ये इंडियन हाउस बनाया है या इसका उद्घाटन भी, इसका इनॉग्रेशन भी नीता अंबानी ने किया है। रिलायंस की मदद से बनाया गया इंडियन हाउस जो कि पेरिस में बनाया गया है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। तो इंडियन हाउस का इनॉग्रेशन भी इन्होंने किया है जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं इंडियन हिस्ट्री ऑफ ओलंपिक्स की बात करें। इंडिया ने आज तक ओलंपिक्स में कुछ जो रिकॉर्ड्स बनाए हैं उस पर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं एक एक करके। ओके, तो सबसे पहले याद रखिएगा Indian India first participated at Olympics, कब पार्टिसिपेट किया फर्स्ट टाइम? 1900 में। यहाँ पे नॉर्मन प्रिचार्ड जो एंग्लो इंडियन थे, इन्होंने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया और पहला मेडल भी इंडिया को इन्होंने यहीं पर जितवाया था। दोनों सिल्वर मेडल इंडिया को आए थे। ओके, अगर मैं बात करूं कि ये तो एज अ इंडिविजुअल गए थे, इंडिया की कभी टीम सबसे पहले ओलंपिक्स में कब गई? तो वो गई है 1920 में। समर ओलंपिक्स गेम्स जो 1920 में हुए थे वहां पर फर्स्ट टाइम इंडिया की टीम जो है वो वहां पर गई थी। ओके, एज अ टीम गए थे वहां पर। ठीक है, आपको मुझे बताना है 1920 का जो ओलंपिक्स है वो कहां पर हुआ था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ठीक है, 1920 का ओलंपिक्स कहां हुआ था। ओके, आगे बात करें, अगर इंडिया की परफॉर्मेंस की बात करें तो याद रखना आपको केडी जादव ने ब्रॉन्ज जीता था रेसलिंग में 1952 में। मतलब देश जब आजाद हुआ, इंडिया जब इंडिपेंडेंट हुआ, तो इंडिया को पहला मेडल आप देख रहे हैं कौन जितवाया है, वो जितवाया है केडी जादव ने। He was the first Indian to win individual medal at Olympics after independence. So bronze medal इन्होंने जितवाया था हमको रेसलिंग में, और ये कहां हुआ था? हेल्सिंकी ओलंपिक्स में हुआ था। दैट इज हेलसिंकी, आपको बता दूं मैं, फिनलैंड की कैपिटल है। ओके, जहां पर ये ओलंपिक्स हुए थे। तो केडी जादव आपको याद रखना रेसलिंग से पहला मेडल इन्होंने जितवाया है। ओके, अगर बात किया जाए पहली वुमेन जिन्होंने इंडिया को ओलंपिक्स जितवाया, तो उनका नाम है कर्णम मलेश्वरी। याद रखना आपको, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जितवाया था इंडिया को 2000 सिडनी ओलंपिक्स में 69 कैटेगरी 69 केजी कैटेगरी वेट लिफ्टिंग में। याद रखना आपको, इन्होंने हमको पहला ब्रॉन्ज मेडल जितवाया था, मतलब पहला मेडल किसी वुमेन ने जीता था, वो ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इवन मैं बता दूं, ये पहली वुमेन भी है जिन्होंने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, पहले इसको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कहते थे, है ना, वो आपको याद रखना है, अब ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड नाम हो गया है, बट पहले राजीव गांधी कहते थे। ओके, तो she became the first women जिनको खेल रत्न अवार्ड जो है वो मिला था। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट, अगर बात करूं मैं नीरज चोपड़ा की, नीरज चोपड़ा इंडिया का पहला गोल्ड मेडल उन्होंने एथलेटिक्स में जितवाया है। ओके, और इंडिविजुअल कैटेगरी में उन्होंने सेकंड गोल्ड मेडल इंडिया को जितवाया है। कोई पहला गोल्ड मेडल जो है वो बीजिंग में 2008 ओलंपिक्स में अभिनव बिंद्रा ने हमको जितवाया था शूटिंग में। ओके, तो ये सेकंड पर्सन है इंडिविजुअल कैटेगरी में, बट एथलेटिक्स में देखा जाए तो फर्स्ट गोल्ड मेडल नीरज चोपड़ा ने हमको जितवाया, जो कि उन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हमको ये गोल्ड मेडल जितवाया था। ओके, आगे अगर बात करें overall India at Olympics, overall अगर मैं बात करूं भाई सारे ओलंपिक्स ऐड कर दो, पूरे 33 एडिशन ऐड कर दो, उसके अकॉर्डिंग इंडिया ने कितने गोल्ड जीते हैं? 10 गोल्ड मेडल जीत चुकी है, 10 सिल्वर मेडल जीत चुकी है, 21 ब्रॉन्ज, मतलब टोटल इंडिया 41 मेडल्स जीत चुकी है। और इंडिया की रैंकिंग जो है ओवरऑल वो 57 है। तो ये भी आपको याद रखना है इंडिया की ओवरऑल रैंकिंग क्या है। ओके, और अगर देखा जाए इस 41 मेडल्स में सबसे ज्यादा मेडल्स किस कैटेगरी से हैं, तो देख रहे हैं हॉकी से इंडिया को सबसे ज्यादा मेडल है 13, शूटिंग से 7 है, एथलेटिक्स से 4 है, रेसलिंग से 8 है, बैडमिंटन से 3 है, वेट लिफ्टिंग से 2 है, बॉक्सिंग से 3 है और टेनिस से 1 है। टोटल ऐड करेंगे तो 41 मेडल्स आ जाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने सब मेंशन कर रखा है, गोल्ड इंडिया ने कितने जीते हैं, ब्रॉन्ज कितने जीते हैं। ओके, तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये कि मैंने आपको मेडल बाय स्पोर्ट्स भी बता दिया है। ओके, आगे अगर बात करें, मैंने बताया हॉकी ने 8 गोल्ड जीते, मैंने अभी आपको बताया, देखिए हॉकी ने 8 गोल्ड जीते हैं, तो बड़ी बात है, इंडिया हॉकी ने 8 गोल्ड जीते हैं। और ब्रॉन्ज तो हमारी हॉकी टीम ने 2020 में भी जीता और 2024 में भी जीता, लगातार 2 बार इन्होंने ब्रॉन्ज जीत ली। ओके, तो यहां पर देखिए गोल्ड इंडिया ने 8 बार जीते हैं, 1928 एम्स्टर्डम में, 1932 लॉस एंजलिस में, 1936 बर्लिन में, 1948 लंदन में, 1952 हेलसिंकी में, 1956 मेलबर्न में, 1964 टोक्यो में और 1980 मॉस्को में। तो देख सकते हैं इंडिया ने गोल्ड मेडल जो है हॉकी में तो एक तरफा जीते हुए हैं और 8 गोल्ड मेडल इंडिया जीत चुकी है। ओके, और मैं बता दूं मेजर ध्यानचंद का नाम आपको जरूर याद रखना जब भी हॉकी की बात करें, इनके नाम पर ही हम नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं क्योंकि इनका बर्थ आता है 29 अगस्त को, इसलिए 29 अगस्त को हम नेशनल स्पोर्ट्स डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट इनका रोल रहा है ओलंपिक्स में हमको गोल्ड जितवाने में। ओके, तो यहां पर आपने देखा होगा मैंने सारे पॉइंट्स जो है ना वो एक लेक्चर में कवर कर दिया। अब आप कोई भी लेक्चर देखोगे ना आपको ऐसा कोई पॉइंट नहीं होगा जो मैंने कवर नहीं किया हुआ है। ओके, अब आप कह रहे होंगे सर आपने सारा कवर कर दिया है, तो आपकी कोई बुकलेट है क्या current affairs की जो हम ले सकें? तो बिल्कुल एक बुकलेट है, 7 मंथ current affairs, जनवरी से जुलाई तक की सारी current affairs यहां पर मेंशन है। आप देख सकते हैं नेशनल, इंटरनेशनल, इंडेक्स सब कुछ यहां पर मेंशन है। आपको करना क्या है, नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, इस पर आप मैसेज करो। ओके, आपको मैं ये बुकलेट दे दूंगा, है ना। इसका चार्जेस हैं बट वन टाइम चार्जेस हैं, एक बार चार्ज पे करना, उसके बाद आपको कोई भी चार्ज पे करने की जरूरत नहीं है। ओके, और ये मेरा एप्लीकेशन का नाम है, आप चाहें तो यहां से भी बाय कर सकते हैं, Dewashish Classes application का नाम है, आप चाहें तो यहां से भी बाय कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है आपको बाय कहां से करना है। ओके, सैंपल दिखाऊं तो याद रखिएगा, इसके यहां पर ये बुकलेट जो है, है ना, ये बुकलेट आपको मिल जाएगी और इसका ये बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। बुकलेट आपको व्हाट्सएप करना है, याद रखिए पूरी पॉइंट फ्रेम में हर चीजें मेंशन की गई हैं। ऐसे ही आप देखेंगे मैं आपको इसके साथ साथ एक और बुकलेट दूंगा, 8 मंथ current affairs, जनवरी से अगस्त, 1500 प्लस एमसीक्यूज, मतलब ये सारी चीजों के एमसीक्यू फॉर्मेट में भी मैं आपको बुकलेट प्रोवाइड करूंगा। देख सकते हैं व्हाट्सएप नंबर दिया हो, इस पर व्हाट्सएप करो या तो आप एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हो। याद रखिएगा इसके साथ साथ और क्या क्या मिलेगा। जैसे अभी आपने लेक्चर देखा मेरा ओलंपिक्स का, तो आप कह रहे होंगे सर इस ये टॉपिक वाइज जो लेक्चर था इसकी क्या पीडीएफ मिल जाएगी? बिल्कुल, इसके साथ साथ आपको इन सब की पीडीएफ टॉपिक वाइज की हो गई आपको, ठीक है, मेरी daily current affairs हो गई, Monthly current affairs हो गई, ओके, वीकली current affairs हो गई, टॉपिक वाइज हो गई, ये सारी चीजों की पीडीएफ आपको अपलोड हो, अपलोड होके, याद रखिए मैं आपको एक ड्राइव लिंक दूंगा जहां पर हर चीज अवेलेबल होंगी। तो एक सिंगल टाइम पेमेंट में आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, तो आपको तुरंत व्हाट्सएप पे मैसेज करना अगर आपको बेनिफिट्स लेने हो तो। ओके।
आप चाहें तो एप्लीकेशन से ही बाय कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस। वहां पर आपको मेरे अदर क्लासेस भी देखने को मिलेंगी, आप वहां से जाके क्लासेस भी देख सकते हैं। वहां पर मेरे नोट्स, हैंड रिटन नोट्स के सैंपल भी डले हुए हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, तो एक बार आप जाकर उन नोट्स के सैंपल भी चेक कर सकते हैं। ओके, एप्लीकेशन का नाम है Dewashish classes, link description box में है। यूपीएससी अदर सर्विसेज के कोर्स चाहिए तो एक बार ऐप डाउनलोड करो, वहां पर आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। जनरल स्टडीज की क्लासेस वगैरह सब कुछ अवेलेबल है, तो ऐप एक बार जरूर डाउनलोड कर लेना। ओके, यहाँ पर लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा, बट सारे पॉइंट्स मैंने कवर किए हैं। ओके, अगर ये आपको मेहनत पसंद आ रही होगी, बहुत मेहनत से लेक्चर बनाया है मैंने, ओके, तो वीडियो को एटलीस्ट लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ओके, और पीडीएफ के लिए मैंने अभी आपको बताया, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं। ओके, double eight one five three zero six two zero eight. एक चार्जेस रहेंगे, बट आपको सारी चीजें वन टाइम पेमेंट में आपको फ्यूचर की भी करंट अफेयर, पास्ट की भी current affairs और प्रेजेंट की भी current affairs आपको मैं प्रोवाइड करता रहूंगा। ओके, सो अब यहाँ पर मैं चलता हूँ। थैंक यू एवरीवन। जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।